देखिए, विषय तो बहुत पुराना है, लेकिन ज़ाहिर सी बात चर्चा आई है, वीडियो बना है तो कुछ ना कुछ तो विशेष कारण होगा। देखिए, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ये सभी जानते हैं, ये योजना अभी से लागू नहीं है, बहुत समय हो गया इसको लागू हुए। तो आखिर ऐसा क्या हुआ इसमें कि जो है इसके संबंध में वीडियो बनाना पड़ा। देखिए, अभी तक प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत अधिकतम 10 लाख रुपए तक का लाभ लाभार्थियों को दिया जाता था, लेकिन अब मिलेगा 20 लाख रुपए तक का कर्ज। तो ये जो है नोटिफिकेशन कह सकते हैं, सरकार ने जारी करा इसके संबंध में बाकायदे। देखिए, इसमें स्पष्ट है, पेपर की कटिंग भी मैंने आपको दी है नव भारत टाइम्स की। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना PMMY के तहत दिए जाने वाले कर्ज की अधिकतम सीमा 10 लाख रुपए से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दी गई है। आम बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इसकी घोषणा की थी। अब वित्त मंत्रालय ने इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो कहीं ना कहीं जो 10 लाख रुपए तक की सेवा उपलब्ध होती थी अधिकतम, अब वो तरुण प्लस के नाम से उन्होंने, पहले तरुण था 10 लाख तक का मैक्सिमम, अब इसे 20 लाख तक का कर दिया है। तो ये लाभ इसमें मिलेंगे और आवेदन कैसे करें, क्या प्रक्रिया है, ये सब इसमें दिया हुआ है। आप पेपर कटिंग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की। क्या है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना? आइए इस योजना के बारे में जानते हैं, इससे संबंधित पात्रता क्या है, ब्याज दर क्या है, इन सभी बातों की जानकारी लेते हैं। देखिए, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना भारत सरकार की एक प्रमुख योजना है। यह योजना विनिर्माण, प्रसंस्करण, व्यापार या सेवा क्षेत्र में कृषि क्षेत्र में लगे आय सृजित करने वाले सूक्ष्म उद्यमों को 10 लाख रुपए तक के सूक्ष्म ऋण की सुविधा प्रदान करती है। अब ये कितना कर दिया है, तरुण प्लस योजना के तहत कितना कर दिया है भाई, 20 लाख रुपए तक इन्होंने कर दिया है। तो जाहिर सी बात है अब योजना का लाभ ज़्यादा मिलेगा, व्यापार में अधिक इन्वेस्ट कर पाएंगे। और इसके साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ, देखिए केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, तो योजनाएं तो लागू हैं, योजनाएं बहुत सारी ऐसी हैं, लेकिन समस्या उनके अप्लाई करने पर आती है कि वो कैसे हम उसका लाभ उठा सकें, हम तक उसके संबंधित जानकारी सूचना कैसे पहुंच सके। तो मेन मुद्दा ये होता है कि हमें इसके प्रति जागरूक होना पड़ेगा। सरकार के पोर्टल भी हैं जिस पर योजनाओं के टाइम टू टाइम अपडेशन मिलती रहती है, सोशल मीडिया भी अब तो हो गया है, तो हमें उससे संबंधित जानकारी लेते रहना चाहिए। चलिए हम इसके बारे में जानकारी लेते हैं। इन सूक्ष्म और लघु इकाइयों में ग्रामीण और शहरी में छोटी विनिर्माण इकाइयों, सेवा क्षेत्र इकाइयों, दुकानदारों, फलों सब्जी विक्रेताओं, ट्रक ऑपरेटरों, खाद्य सेवा इकाइयों, मरम्मत की दुकानों, मशीन ऑपरेटरों, छोटे उद्योगों, कारीगरों, खाद्य प्रोसेसर और अन्य रूप से चलने वाले लाखों स्वामित्व साझेदारी फर्म शामिल हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें ये देखिए, इसमें दिया हुआ फल सब्जी विक्रेता हैं, छोटे दुकानदार हैं, मरम्मत की दुकानें हैं।
आपको जानकर आश्चर्य होगा, ये पाँच परसेंट से लेकर के दस परसेंट तक ब्याज पर लोन लेते हैं। किनसे? जो छोटे छोटे ब्याजखोर बैठे हुए हमारे समाज में। और आखिर में कर्ज उन पर इतना हो जाता है कि दुकान और ये जो जो भी रेड़ी ठेली हैं इनकी सब बिक जाती हैं। तो सरकार ने जब इतनी अच्छी योजना चलाई है, अभी ब्याज की भी चर्चा करेंगे, तो इतनी योजना अच्छी योजना चलाई है और कम ब्याज पर उपलब्ध है पैसा, सब्सिडी भी प्राप्त है, तो हमारा मेन प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट हो रही है? मेन प्रॉब्लम यही है कि हमें इस संबंध में जानकारी नहीं है, अनुपलब्ध है जानकारी हमारे पास। चलिए, मुद्रा योजना के तहत ऋण केवल बैंकों और ऋण देने वाली संस्थाओं के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है जिसमें शामिल है। तो ये तो जाहिर सी बात है, जो संस्थाएँ गवर्नमेंट ने ऑथराइज करी हैं उन संस्थाओं से आप ऋण ले सकते हैं। कौन कौन सी? सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक हैं, निजी क्षेत्र के बैंक हैं, राज्य संचालित सहकारी बैंक हैं, क्षेत्रीय क्षेत्र के ग्रामीण बैंक हैं, सूक्ष्म वित्त की पेशकश करने वाले सभी संस्थान हैं। बैंकों के अलावा अन्य वित्तीय वित्तीय कंपनियाँ भी शामिल। अब चर्चा कर लेते हैं ब्याज दर की। देखिए, ब्याज दरें जो हैं वो बैंक के नीतिगत निर्णय के अनुसार ली जाती हैं। हालाँकि चार्ज की गई ब्याज दर अंतिम उधारकर्ताओं के लिए उचित होगी। तो ये उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि जो ब्याज दर है वो उधारकर्ताओं के लिए उचित होगी। भाई ऐसा तो है नहीं कि आप अभी आज आप होम लोन भी लेने जाते हैं, होम लोन भी यदि लेते हैं तो 9.45 परसेंट का होम लोन चल रहा है ये। तो जब इतना लोन आप 9.45 परसेंट होम लोन देते हो, जो सबसे शायद हमारे ख्याल सस्ता लोन माना जाता है, तो कहीं ना कहीं इससे कम ब्याज दर पर आपको लोन मिलेगा, ये तो स्पष्ट है। और अग्रिम शुल्क या प्रसंस्करण शुल्क यानी प्रोसेसिंग फ़ी क्या लगेगी इसमें? तो देखिए, बैंक अपने आंतरिक दिशा निर्देशों के अनुसार अग्रिम शुल्क वसूलने पर विचार कर सकते हैं। शिशु ऋण के लिए अग्रिम शुल्क प्रसंस्करण शुल्क पचास हज़ार तक के ऋणों को कवर करना है, अधिकांश बैंकों द्वारा माफ़ कर दिए जाते हैं। तो देखिए, अब इसमें स्पष्ट कर दिया है इन्होंने, अधिकांश बैंकों द्वारा प्रसंस्करण शुल्क जो है वो माफ़ कर दिया जाता है। तो प्रॉब्लम तो कुछ होनी नहीं चाहिए ना, ब्याज दर भी कम है, प्रोसेसिंग फ़ी भी कम है। आइए अब चर्चा करते हैं योजना के लाभों पर। देखिए, योजना के तहत लाभ को तीन श्रेणियों के तहत शिशु, किशोर और तरुण के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो तरुण को अब इन्होंने एक और कर दिया है, तरुण प्लस, ठीक है, इसी संबंध में तो ये वीडियो बनाया है। चलिए, जो लाभार्थी सूक्ष्म इकाई उद्यमी की वृद्धि, विकास और वित्त पोषण की जरूरतों के चरण को दर्शाता है। शिशु पचास हजार रुपये तक के ऋण को कवर करता है, किशोर पचास हजार एक रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक के ऋण को कवर करता है, तरुण पाँच लाख एक रुपये से लेकर दस लाख रुपए तक को ऋण ऋण कवर करता है। और साथ ही साथ तरुण प्लस योजना है जो उसके तहत बीस लाख रुपए यानी दस लाख एक रुपये से लेके बीस लाख रुपए तक की रकम को ऋण को ये कवर करता है। तो आइए अब चर्चा कर लेते हैं इसके लिए आवश्यक पात्रता क्या चाहिए। तो देखिए, आवश्यक पात्रता की चर्चा करते हैं।
ये इसमें व्यक्ति है जो या कोई मालिकाना चिंता है, जैसे व्यापार करते हैं, साझेदारी फर्म है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, सार्वजनिक कंपनी है या कोई अन्य कानूनी रूप से प्रस्तावित व्यक्ति या संस्था है, ये सभी आवेदन कर सकते हैं। और आवेदक किसी भी बैंक या वित्तीय संस्थान का डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए। ये नोट करने वाला पॉइंट है, डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए। पहले से ही तुम जो है बैंकों को बहुत सारा लोन लिए बैठे हो, किस्तें दे नहीं रहे, तो जाहिर सी बात है सरकार उसमें रिस्क क्यों लेगी। सरकार आपका फ़ायदा करवाना चाहती है, सरकार आपको स्थापित करना चाहती है व्यापार के क्षेत्र में, और आप पहले ही पैसा मारे बैठे हो तो आप तो ब्लैक लिस्टेड वैसे भी हैं। और उनका क्रेडिट ट्रैक रिकॉर्ड संतोषजनक होना चाहिए। जाहिर सी बात, डिफॉल्टर होंगे तो क्रेडिट स्कोर आपका कम होगा। व्यक्तिगत उधारकर्ताओं को प्रस्तावित गतिविधि को करने के लिए आवश्यक कौशल, अनुभव, ज्ञान रखने की आवश्यकता हो सकती है। शैक्षिक योग्यता की आवश्यकता यदि कोई हो का मूल्यांकन प्रस्तावित गतिविधि की प्रगति और इसकी आवश्यकता के आधार पर किया जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने किया क्या है, व्यक्तिगत उधारकर्ता, तो जो कार्य आप करेंगे कौशल, अनुभव, ज्ञान रखने की आवश्यकता हो सकती है। तो ये कौशल, देखिए कौशल विकास केंद्र क्यों खुले हुए हैं, ये आपके कौशल विकास केंद्र खुले हैं, ठीक है। ये महिलाओं के सिलाई कढ़ाई केंद्र खुले हुए हैं, ये सरकारी योजनाएँ हैं। ये सर्टिफिकेट, ये सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं। कौन से होते हैं? सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं। और इन कोर्सों को करने के बाद मोबाइल रिपेयरिंग के कोर्स हैं, बहुत सारे कोर्स चलते हैं सरकार द्वारा आपके। और उन कोर्सों को करने के जिसके पास सर्टिफिकेट है, जाहिर सी बात वो इस लोन के लिए पात्र होगा। तो अब ऐसा तो है नहीं कि आप चले गए और आपको लोन मिल गया, आप कुछ भी कर लो, ऐसा नहीं है। आपको उससे संबंधित कौशल है, अनुभव है या ज्ञान रखने की आवश्यकता होगी, ठीक है। और इससे संबंधित शैक्षिक योग्यता जो हो, मतलब शैक्षिक योग्यता का मतलब ये नहीं है कि अब, अब हाई स्कूल इंटर पास की जो भी मिनिमम क्वालिफिकेशन हो वो आपको रखनी पड़ेगी। चलिए आगे चर्चा करते हैं, आवेदन कैसे करें। तो आवेदन ऑनलाइन होगा। नामांकन प्रक्रिया के लिए आवश्यक शर्तें निम्नलिखित हैं। एक आईडी प्रूफ चाहिए, निवास प्रमाण पत्र चाहिए, पासपोर्ट साइज की फ़ोटो चाहिए, आवेदक के हस्ताक्षर चाहिए, ठीक है। व्यावसायिक उद्यमियों की पहचान या पते का प्रमाण पत्र चाहिए। पीएम मुद्रा की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, ठीक है, जो आपकी W W W dot mudra dot O R G dot in, तो उस साइट पे उदय मित्र पोर्टल होगा, तो उदय मित्र पोर्टल को हम लोग सिलेक्ट करेंगे और तत्पश्चात हम लोग मुद्रा ऋण पर क्लिक करेंगे और आवेदन करें। निम्नलिखित में से एक का चयन करें, नए उद्यमी, मौजूदा उद्यमी या स्वरोजगार पेशेवर। तो जाहिर सी बात है, नए उद्यमी यानी नया बिजनेस खोल रहे हैं, मौजूदा उद्यमी जो चला रहे हैं ऑलरेडी, या स्वरोजगार पेशेवर। स्वरोजगार पेशेवर यानी हस्त कौशल युक्त कोई व्यक्ति जो अपना खुद का रोजगार करना चाहता है या करता है, ठीक है। फिर आवेदक का नाम, ईमेल और मोबाइल नंबर भरें और ओटीपी जनरेट करें। ये ध्यान रखने, ओटीपी तभी जनरेट होगा जब आपका आधार से वो नंबर लिंक होगा, ठीक है। तो ये मोबाइल नंबर और आधार ज़रूर लिंक कर लें।
अब पंजीकरण आपका हो जाएगा, सफल पंजीकरण कर लिया आपने, उसके बाद क्या होगा, आपसे संबंधित व्यक्तिगत विवरण या व्यावसायिक विवरण बने, परियोजना प्रस्ताव आदि तैयार करने के लिए यदि कोई सहायता आवश्यकता हो तो हैंड होल्डिंग एजेंसियों का चयन करें, अन्यथा ऋण आवेदन केंद्र पर क्लिक करें और अभी आवेदन करें। आवश्यक ऋण की श्रेणी का चयन करें, मुद्रा शिशु, मुद्रा किशोर, मुद्रा तरुण या तरुण प्लस आदि। फिर आवेदक को व्यावसायिक जानकारी जैसे व्यवसाय का नाम है, व्यवसाय गतिविधि आदि भरने का आवश्यकता होती है और उद्योग का प्रकार जैसे विनिर्माण, सेवा, व्यापार, कृषि संबंध का चयन करना होगा, यानी कि आपका व्यापार किस टाइप का है, ठीक है। अन्य जानकारी भरें जैसे निवेशक विवरण भरें, मौजूदा बैंकिंग क्रेडिट सुविधाएँ, प्रस्तावित क्रेडिट सुविधाएँ, भविष्य के अनुमान और पसंदीदा लेंडर। सभी आवश्यक दस्तावेज संलग्न करें, आईडी प्रमाण पत्र, पते का प्रमाण पत्र, आवश्यक फोटो, आवेदक के हस्ताक्षर, पहचान का प्रमाण पत्र, व्यवसायिक उद्यम का पता आदि। एक बार आवेदन जमा करने के बाद एक आवेदन संख्या उत्पन्न हो जाती है, यानी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन नंबर, जिसे भविष्य के संदर्भ के लिए रखने की आवश्यकता होती है। अब यहाँ आ जाता है कि जैसे हमने तीन कैटेगरी बता दी हैं, शिशु ऋण है, किशोर या तरुण ऋण है, तरुण प्लस लोन, तो इसके लिए क्या-क्या दस्तावेज चाहिए। देखिए, शिशु ऋण के लिए पहचान का प्रमाण पत्र, मतदाता पहचान पत्र उसमें चलेगा, ड्राइविंग लाइसेंस चलेगा, पैन कार्ड चलेगा, आधार कार्ड, पासपोर्ट या सरकारी प्राधिकार द्वारा निर्गत फोटोयुक्त पहचान पत्र की स्वप्रमाणित प्रति इत्यादि। जो सरकार द्वारा निर्गत कोई मान लीजिए जैसे मनरेगा का ये प्रमाण पत्र बनता है तो वो आईडी कार्ड बनता है, तो वो आईडी सरकार द्वारा जो मान हो वो आईडी आपकी चल जाएगी। निवास प्रमाण पत्र कैसा, हाल ही का टेलीफोन बिल हो या बिजली बिल हो, संपत्ति कर की रसीद हो, दो माह से अधिक पुरानी नहीं होनी चाहिए। मतदाता पहचान पत्र हो, आधार कार्ड हो, व्यक्ति प्रोपराइटर साझेदारों का पासपोर्ट हो, बैंक पासबुक अथवा बैंक अधिकारी द्वारा समुचित स्थापित नवीनतम खाता विवरण हो, अधिवास प्रमाण पत्र सरकारी प्राधिकारी प्राधिकरण के द्वारा प्राप्त हो या स्थानीय पंचायत नगर पालिका आदि द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र हो, तो निवास प्रमाण पत्र में ये सारे दस्तावेज मान्य हो जाएंगे। अब फोटोग्राफ की यदि बात करें तो भाई दो प्रतियां चाहिए, छः माह से पुरानी ना हो, बिल्कुल मतलब बचपन की लगा दो तो वो तो सही नहीं ना, आइडेंटिफाई तो होना चाहिए। मशीनरी या अन्य चीज़ों का कोटेशन जो क्रय की जानी है, है ना। अब मान लीजिए आप कोई व्यापार कर रहे हैं तो उससे संबंधित जो मटेरियल या जो मशीनरी आप लेंगे उसके कोटेशन होने चाहिए। आपूर्तिकर्ता का नाम, मशीनरी का विवरण, मशीनरी और अथवा खरीदे जाने वाली चीज़ों की कीमत, व्यावसायिक उपक्रम का पहचान का प्रमाण पते का प्रमाण पत्र, संबंधित लाइसेंस, पंजीकरण प्रमाण पत्र, स्वामित्व से संबंधित अन्य दस्तावेजों की प्रतियां, व्यावसायिक इकाई के पते का प्रमाण पत्र अगर हो कोई, S C S T O B C अल्पसंख्यक इत्यादि श्रेणी का प्रमाण पत्र। देखिए यहाँ समझना होगा, ये तो प्रमाण पत्र भाई कॉमन है, ठीक है, जो अप्लाई करेगा वो अपनी कैटेगरी डिफाइन करेगा, कैटेगरी स्पष्ट करेगा। लेकिन यहाँ व्यावसायिक उपक्रम का पहचान, ये तो आप देखो जैसे पैन कार्ड है व्यावसायिक उपक्रम का, तो आप पैन कार्ड बनाएं, जीएसटी नंबर होता है, ठीक है, तो ये जीएसटी नंबर होगा। कुल मिलाकर के यदि आप इसके थ्रू काम भी करते हैं ना, तो जो आपका लीगल प्रोसेस है, पूरा लीगल प्रोसेस होना चाहिए। ऐसे नहीं कहीं पर भी बैठ गए, आपने जीएसटी नंबर भी नहीं ले रखा, पैन नंबर भी नहीं ले रखा है, है ना, तो आप टैक्स भी नहीं दे रहे हैं सरकार को, तो ये पूरा लीगल हो जाएगा, ठीक है। किशोर या तरुण लोन के लिए क्या करना है? किशोर या तरुण लोन के लिए देखिए, इससे संबंधित पहचान प्रमाण पत्र तो वही रहेंगे, मतदाता है, डीएल है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, पासपोर्ट की की कॉपी हो। निवास प्रमाण पत्र के लिए वही सेम फंक्शन है, कोई नई चीज़ नहीं है। देखिए सब सब मान्य कर रहे हैं, एस टी ये अल्पसंख्यक या एस सी एस टी हो भी, व्यावसायिक उपक्रम का पहचान प्रमाण पत्र हो, पते का प्रमाण संबंधित लाइसेंस, पंजीकरण प्रमाण पत्र, व्यावसायिक इकाई से स्वामित्व पहचान और पते से संबंधित अन्य दस्तावेजों प्रतियां। आवेदन किसी वित्तीय संस्थान का भुगतान चूक करता नहीं होना चाहिए, ये रिपीट कर दिया है इन्होंने, यानी कि डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए। वर्तमान बैंकर के यहाँ से खातों का विवरण अगर कोई हो तो ये भाई ये तो कॉमन सी बात है, अब लोन लेने जाते हैं पाँच छः महीने का, तीन महीने का तो विवरण मांगता ही है, स्टेटमेंट, बैंक स्टेटमेंट। चलिए, आयकर, बिक्री कर, रिटर्न आदि के साथ इकाइयों का विगत दो वर्षों का तुलन पत्र। हाँ तो भाई आयकर भरेंगे, आपका आईटीआर जाएगा, आपकी जो फर्म होगी, पैन नंबर उसका अलॉट होगा, आयकर तभी तो भर पाएंगे। तो ये मैंने ऊपर ही आपको इंगित कर दिया है। कार्यशील पूंजी सीमा के मामले में एक वर्ष के लिए सावधि ऋण के मामले में ऋण की अवधि तक के लिए अनुमानित तुलन पत्र, ठीक है। वर्तमान वित्तीय वर्ष के दौरान आवेदन जमा करने की तारीख तक की बिक्री लो पूरा वो आपको देना पड़ेगा। तकनीकी एवं आर्थिक व्यवहारिकता के विवरण सहित परियोजना रिपोर्ट, कंपनी के संगठन के अनिर्मित साझेदारों की साझेदारी विलेख आदि। तीसरे पक्ष की गारंटी न होने की स्थिति में नेटवर्थ ज्ञात करने के लिए निवेशकों एवं साझेदारों सहित ऋणदाता संपत्ति एवं देयता का विवरण मांगा जा सकता है। ये कंडीशनल है, ये कंपलसरी नहीं है। यदि आपके तीसरे पक्ष की गारंटी उपलब्ध नहीं है उस स्थिति में ये पॉइंट हो। तो साथियों कहीं ना कहीं ये तरुण प्लस जो स्कीम सरकार ने आपने देखी अभी वीडियो में, तो ये 20 लाख रुपए तक का जो लोन लोन आपको उपलब्ध कराएगी वो कहीं ना कहीं सभी नए युवा हैं जो व्यापार करना चाहते हैं, अपना व्यापार खोलना चाहते हैं, बहुत फ़ायदेमंद रहेगा और सभी को इसका लाभ उठाना चाहिए। किसी के आगे पाँच परसेंट या दस परसेंट की जो आप लोग ब्याज पर पैसा लेते हैं उससे हमें बचना चाहिए। धन्यवाद साथियों।